जय श्री राम दोस्तों, कल हमने देखा रावण महीने भर में सीता जी को कहा ना मानने की पर कृपाण से काट डालने का कहकर राक्षसियों से उन्हें त्रासना देने के लिए कहता है, जिससे बहुत सी राक्षसियों के समूह बहुत से बुरे बुरे और भयानक रूप धरकर सीता जी को भय दिखलाने लगते हैं। चलिए इसी कथा में आगे बढ़ते हैं कि त्रिजटा नाम राक्षसी एका, राम चरण रति निपुण विवेका। सवनो बोली सुनायसी सपना, सीता से ही करई अपना। उनमें एक त्रिजटा नाम की राक्षसी थी, उसका, उसकी श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रीति थी और वह विवेक अर्थात ज्ञान में निपुण थी। उसने सबों को बुलाकर अपना स्वप्न सुनाया और कहा, सीता जी की सेवा करके अपना कल्याण कर लो। कि सपने बानर लंका जारी, जातु धान सेना सब मारी। खर आरूढ़ नगन दस सीसा, मुंडित सिर खंडित भुज बीसा। त्रिजटा बोलती हैं, स्वप्न में मैंने देखा कि एक बंदर ने लंका जला दी, राक्षसों की सारी सेना मार डाली गई। रावण नंगा है और गधे पर सवार है, उसके सिर मुंडे हुए हैं, बीसों भुजाएं कटी हुई हैं। कि यही विधि सो दक्षिण दिश जाई, लंका मनहु विभीषण पाई। नगर फिरी रघुवीर दुहाई, तब प्रभु सीता बोली पठाई। इस प्रकार से वह दक्षिण अर्थात यमपुरी की दिशा को जा रहा है और मानो लंका विभीषण ने पाई है। नगर में श्री रामचंद्र जी की दुहाई फिर गई। फिर तब प्रभु ने सीता जी को बुला भेजा कि यह सपना मैं कयहूँ पुकारी, होय सत्य गए दिन चारी। तासु वचन सुनी ते सब डरी, जनक सुता के चरणन परी। मैं पुकार कर अर्थात निश्चय के साथ कहती हूँ कि यह स्वप्न चार अर्थात कुछ ही दिनों में सत्य होकर रहेगा। उसके वचन सुनकर वे सब राक्षसियाँ डर गईं और जनक जी जानकी जी के चरणों पर गिर पड़ी। कि जह तह गई सकल तब राम, सीता करे मन सोच सिया राम। मास दिवस बीते मोहि राम, मारहन से चर पूछ सिया राम। तब अर्थात इसके बाद वे सब जहाँ तहाँ चली गईं। सीता जी मन में सोच करने लगी कि एक महीना बीत जाने पर नीच राक्षस रावण मुझे मारेगा।
जय श्री राम दोस्तों, कल फिर मिलते हैं। जय जय श्री राम।